हेलो दोस्तों, मैं हूं raj yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart CG update YouTube channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। सबसे पहले तो वन विभाग ने एक और भर्ती विज्ञापन जो जारी की है उसके बारे में हम लोग पूरा अपडेट देखेंगे। तो वन विभाग ने एक और भर्ती विज्ञापन जारी कर दी गई है, पूरी जानकारी के लिए बने रहिएगा वीडियो पर। इसके बाद हम लोग देखेंगे पटवारी भर्ती परीक्षा से रिलेटेड अपडेट देखने वाले हैं, ठीक है। तो बने रहिएगा वीडियो पर। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर से सेट कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं अदर वीडियोस अपलोड करूं आगे आने वाले लेटेस्ट अपडेट से रिलेटेड तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, यहाँ पर जो है वन विभाग की तरफ से एक और भर्ती विज्ञापन जारी की गई है। हेडिंग देख सकते हैं, कार्यालय छत्तीसगढ़ प्रतीकात्मक वन रोपण निधि प्रबंधन एवं योजना प्राधिकरण, ठीक है। तो इससे जो है रिलेटेड प्रति मुख्य कार्यपालन अधिकारी को ये जो है जारी किया गया है। विषय आप देख सकते हैं, प्रदेश के विभिन्न वन मंडलों में वानिकी कार्यों के लिए बीएससी बीएससी एमएससी वानिकी संकाय के व्यक्तियों को जो है दैनिक पारिश्रमिक दर पर कार्य पर रखने हेतु यहाँ पर वॉक इन इंटरव्यू जो है चल साक्षात्कार की विज्ञप्ति यहाँ पर प्रकाशित की गई है, ठीक है। तो इससे संबंधित क्या क्या जो जानकारी है आप लोगों के जानने के लायक वो आप देख सकते हैं। यहाँ दिया गया है डेट, यहाँ दे दिया गया है कि 20/4/2022 यानी 20 अप्रैल को वॉक इन इंटरव्यू आयोजित किया जाएगा, जिसमें आप लोग वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से अपना इंटरव्यू दे सकते हैं और वहाँ पर आपका जो है सिलेक्शन लिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ मैं बता दूँ, इससे पहले भी लगभग दो हफ्ते पहले कांकेर वन वृत्त से जो है ये विज्ञापन जारी किया गया था चल साक्षात्कार के लिए, वॉक इन इंटरव्यू के लिए ही, लेकिन उसको किन्हीं कारणों से रद्द कर दिया गया था, ठीक है। उसको स्थगित करके फिर से जो है इसको निकाला गया है, इस vacancy को फिर से निकाला गया है और इस बार और भी जो है वन वृत्तों को जोड़ा गया है। कितने कितने पदों पर है पूरी जानकारी आगे देखेंगे। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि डेट वही दिया हुआ है, बीस अप्रैल को जो है ऑफलाइन वॉक इन इंटरव्यू होगा और ये जो है इसका आयोजन वन वृत्त सरगुजा, बिलासपुर, रायपुर, कांकेर एवं जगदलपुर में किया जाएगा, ठीक है। इसका आयोजन इन पांचों वन वृत्त में किया जाएगा, आप देख सकते हैं। फिर से देख लीजिए, सरगुजा, बिलासपुर, रायपुर, कांकेर, जगदलपुर यहाँ पर किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता, पारिश्रमिक दर एवं आयु यहाँ पर दी गई है। दोस्तों अगर आप छत्तीसगढ़ पटवारी की बेस्ट तैयारी करना चाहते हैं तो चक्षु प्रकाशन आप लोगों के लिए स्टडी गाइड लेकर के आया है, जिसमें पटवारी के सिलेबस के हिसाब से बिल्कुल सारे सब्जेक्ट्स को एक साथ कवर किया गया है। अगर इसके इंडेक्स की बात करें तो अंदर जाने पर यहाँ पर आपको छत्तीसगढ़ पटवारी का विश्लेषण चार्ट मिलेगा। अगर इसके इंडेक्स की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले आपको 2016, 17 और 19 के सॉल्ट पेपर मिलेंगे और सारे सब्जेक्ट्स को बिल्कुल एक साथ कवर किया गया है। इसके अलावा अगर आप चाहें तो इसके प्रैक्टिस सेट्स भी खरीद सकते हैं, जिस बुक में आपको 20 प्रैक्टिस सेट्स पटवारी परीक्षा के सिलेबस के हिसाब से मिलेंगे और साथ ही तीन सॉल्ट पेपर यहाँ पर आपको साथ में मिलेंगे। आप चाहें तो इसे AMAZON, FLIPKART और स्नैपडील से ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर क्लिक करके आप सीधे इस बुक को ऑर्डर कर पाएंगे। तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन देख लीजिए, बीएससी बीएससी ये जो है स्पेशल क्वालिफिकेशन जो है स्पेशलाइजेशन सब्जेक्ट से होना चाहिए आपका, जैसे कि फॉरेस्ट्री, एग्रो फॉरेस्ट्री और वाइल्ड लाइफ साइंस से होना चाहिए, ठीक है, बीएससी।
और डिज़ायरेबल डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन भी दिया गया है, working knowledge of computer Microsoft ETC, यानी कि आपका ये जो है होगा तो आपको प्रायोरिटी दी जाएगी, ठीक है। इसके अलावा एसेंशियल जो ज़रूरी योग्यता है MSc in forestry, agro forestry, wild life science, इससे और डिज़ायरेबल क्वालिटी कंप्यूटर यहाँ पर मांगी गई है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पारिश्रमिक भी दे दिया गया है, इतनी पारिश्रमिक यहाँ पर दी जाएगी आप लोगों को। आयु सीमा एक एक दो हज़ार बाईस की स्थिति को न्यूनतम इक्कीस वर्ष और अधिकतम पैंतालीस वर्ष, उससे अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर से पूरी जानकारी देख लीजिए, आपको समय भी दिया हुआ है साढ़े नौ बजे तक संबंधित मुख्य वन संरक्षक कार्यालय में अपनी उपस्थिति सुनिश्चित कराना है। पूरी जानकारी इस वेबसाइट पर जाकर आप लोग देख सकते हैं C G forest dot com पर। ये जो आवेदन का प्रारूप है हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको अवेलेबल हो जाएगा, वहाँ पर से आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जगदलपुर, कांकेर, रायपुर, बिलासपुर, इतने सारे पदों पर जो है संख्याएं यहाँ पर पदों की संख्याएं दी हुई हैं। उसके अलावा सरगुजा वन वृत्त से भी यहाँ पर निकली हुई है। कुल मिलाकर के चौंतीस पदों के लिए ये जो है vacancy को जारी किया गया है। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके लिए जो जानकारी दी गई है वो कुछ इस प्रकार की है कि यहाँ पर आप लोग को कॉन्टैक्ट करना है। यहाँ पर पूरा कॉन्टैक्ट डिटेल दिया हुआ है, जैसे कि जो है वन वृत्त रायपुर, बिलासपुर, वन वृत्त जगदलपुर, वन वृत्त कांकेर और वन वृत्त अंबिकापुर। यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल आप लोगों को दिया हुआ है। उस कॉन्टैक्ट डिटेल से जो है आप लोग संपर्क कर सकते हैं। फ़ोन नंबर दिया हुआ है कार्यालय का, साथ ही मोबाइल नंबर दिया हुआ है। तो आप जिस भी वन वृत्त से रिलेटेड है वहाँ पर आप लोग कॉन्टैक्ट करके पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जो भी आपके डाउट है वहाँ पर आप लोग क्लियर कर सकते हैं। तो इस तरह की ये जानकारी थी, इस तरह ये vacancy जो है जारी की गई थी। आई होप आपको पूरी जानकारी यहाँ पर से मिल पाई होगी। अगर कोई भी जान आ, किसी भी आ, कोई भी डाउट है आपके मन में तो नीचे डिस्क्रिप्शन नीचे जो है कमेंट बॉक्स में आपको लोग कमेंट कर सकते हैं। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं पटवारी भर्ती परीक्षा के बारे में। तो दोस्तों जैसे कि आप सबको पता है कि ये जो पटवारी भर्ती परीक्षा है उसके लिए जो ऑनलाइन आवेदन के लिए जो लास्ट डेट दिया गया है वह है आपका 22 मार्च, ठीक है। तो 22 मार्च को लास्ट डेट दिया गया है। अब दोस्तों कुछ दिन से मेरे वीडियोस में, अलग-अलग वीडियोस में ये काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे कि पटवारी भर्ती की जो परीक्षा है क्या उसका डेट भी पोस्टपोन किया जाना है, फिर से क्या उसकी डेट आगे बढ़ेगी परीक्षा की डेट, और साथ ही साथ क्या फॉर्म फिलअप करने की डेट आगे बढ़ेगी। बहुत सारे कमेंट ऐसे आए हुए हैं, ठीक है। तो आप लोग कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, किसी की भी बात में या बहकावे में इस तरह से मत आइएगा कि ये डेट आगे बढ़ने वाली, ठीक है। अगर आपको फॉर्म फिलअप करना है तो आज ही आप निश्चित करिए कि आपको फॉर्म फिल करना है या नहीं। अगर आपको फॉर्म भरना है, अगर आपको पटवारी का एग्जाम देना है तो आज ही आप अपना फॉर्म फिल कीजिए। लास्ट डेट का भी आपको वेट नहीं करना है। तो जब आपको लास्ट डेट का ही वेट नहीं करना है तो डेट बढ़ने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, ठीक है। अगर आप लोगों को एग्ज़ाम देना है तो आज ही जो है अपना फॉर्म फिलअप कीजिए, लास्ट डेट का वेट मत कीजिए। लास्ट डेट का वेट करने से नुकसान ये होता है, पहली नुकसान तो ये है कि सर्वर डाउन चलता है, ठीक है। तो कई लोगों का ऐसा होता है कि लास्ट डेट पर फॉर्म फिलअप जो कराने जाते हैं तो उन लोग का फॉर्म ही नहीं भर पाता।
और एक दूसरा और सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है जो है फ़ीस का अटकने का, ठीक है। फ़ीस की फंस जाने की बहुत लोगों की शिकायत आती है, क्योंकि जब आप लास्ट डेट पर फॉर्म फिल करते हैं तो वहाँ पर ये दिखाता है कि आपका फ़ीस जो है कलेक्ट नहीं हुआ है, आपका फ़ीस जो है पे नहीं हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपके पास ईमेल आएगा, मान लीजिए दो दिन के बाद आपके पास ईमेल आता है कि आपका फ़ीस जो है आपको रिटर्न किया जाता है। उस स्थिति में जो है कोई भी चारा आपके पास नहीं बचेगा पटवारी का एग्ज़ाम देने का। तो इस वजह से जो है आज ही अपना फॉर्म फिल कीजिए। अगर कोई दिक्कत होती है तो एक दो दिन में उसके सॉर्ट आउट होने की प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है, ठीक है। तो इस तरह से डेट नहीं बढ़ने वाली है, एग्ज़ाम का कोई डेट नहीं बढ़ने वाला है। एक बार डेट बढ़ चुकी है, आपका पटवारी का एग्ज़ाम दस अप्रैल को होने वाली थी, लेकिन उसको अब चूँकि दस अप्रैल को त्यौहार पड़ जाने के कारण अब उसकी डेट को सत्रह अप्रैल कर दिया गया है, उसके बाद उसकी डेट नहीं बढ़ने वाली है। इसी तरह से उसके फॉर्म फिलअप करने की भी डेट नहीं बढ़ने वाली है। तो आप लोग जो है बिल्कुल देर मत कीजिए, अपने फॉर्म को फिल कर दीजिए, ठीक है। अगर कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।